राम मंदर में लगने वाली शिलाओं को तराशने के बाद अब धुलाई का काम शुरू हो गया है। मंदर के पुराने नाप के हिसाब से 1,75,000 स्क्वायफीट पत्थरों की जरूरत थी। करीब एक लाख स्क्वायफीट पत्थर तराशे जा चुके हैं। बाकी बचे पत्थ पत्थरों को राम मंदर परिसर में ही तराशा जाएगा। आप सिर्फ अयोध्या ही नहीं पूरी दुनिया को उस तारीत का इंतजार है जब पी-एम मोधी मंदर की पहनी हूंट रखेंगे। उधर श्री राम जन्म भूमी तीरत शेत्र न्यास के सदस्य स्वामी देगिरी महाराज ने बुद्वार को कहा कि प्रधान मंदर के पांच अगस्त को घूमी पूजन समारोह में शामिल हूंगे। उन्होंने कहा कि इस समारोह में सभी मुख्य मंत्रियों को भी अवश्य ही आमंत्रित किया जाना चाहिए। स्वामी गोविंद देगिरी महाराज ने कहा प्रधान मंत्री राम मंदर के भूमी पूजन के लिए पांच अगस्त को अयोध्या आने को सहमत हो गए हैं। वह वहां करीब देग घंटे रूखेंगे। इससे पहले ये अटकले थी कि वह डिजिटल माध्यम से समारोह में श जाना चाहिए।